हेलो बच्चों, यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम आपके स्टार्ट होने वाले हैं, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपना solid state का, ठोस अवस्था का, बीएससी फर्स्ट ईयर का, और ये हर बार किसी भी तरीके से एग्जामिनेशन में पूछा ही जाता है और ये सिक्स एंड हाफ मार्क्स का पूरा क्वेश्चन आता है। तो अपन इसको अगर कर लेते हैं जिस तरीके से हमें दिया गया है इंडिसेस के बारे में, सूचकांक के बारे में, जो solid state वाली हमारी यूनिट है, तो वो मैं आज आपको सॉल्व करके बता रही हूँ। आप इसको इसी सीक्वेंस में और इसी मेथड से करेंगे तो फुल मार्क्स आपको मिलते हैं। देखिए, आपको क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाएगा, उन क्रिस्टल तलों के मिलर सूचकांक ज्ञात कीजिए जो क्रिस्टलीय अक्ष को निम्न पर काटे। ठीक है, मतलब ये पूछ रहे हैं calculate the Miller indices of crystal planes which cut through the crystal axis as. चार आपको दिए गए हैं और आप इसमें देख सकते हैं मैंने मेंशन कर दिया है कि ये चारों ही अपने किसी भी तरीके से कौन-कौन से ईयर में यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछे गए हैं। UOR मतलब यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान 2014 और ये यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान एग्जाम 2014 एंड 19। तो इनको हम किस तरीके से निकालेंगे कि मिलर सूचकांक हम कैसे निकालते हैं किसी भी क्रिस्टल के तल पर जहाँ पर वो कट करते हैं। तो ये जो सूचकांक के बारे में हमें इंफॉर्मेशन दी गई है वो किस तरीके से दी गई है, क्योंकि जो law of rational indices है, परिमेय घातांक का जो नियम है, वो हमें यही बताता है कि जो क्रिस्टल के अक्ष होते हैं, क्रिस्टलीय एक्सिस जो होते हैं, उनमें जो ए बी और सी फलक होते हैं ना, तीनों अक्षों के फेसेस जो होते हैं ए बी सी, वहाँ पर जो एटम्स प्रेजेंट हैं या इंटरसेप्ट जहाँ कटते हैं, अंतःखंड जहाँ कटते हैं, वो या तो इंटीग्रल नंबर होते हैं यानी पूर्णांक संख्या होती है, या फिर वो मल्टीपल्स होते हैं ना, पूरा गुणांक संख्याएं होती है, वो फ्रैक्शन में नहीं हो सकता, अंशों में नहीं हो सकता। तो देखिए यहाँ पे हमें दिखने में स्टार्टिंग में जो भी वैल्यूज़ दिख रही है, माइनस में भी हैं, कुछ पूर्णांक संख्याएं हैं, कुछ फ्रैक्शन है, तो हमें इसको किस तरीके से कन्वर्ट करना है, तो मैं आपको इसको सॉल्व करके बता रही हूँ। देखो बच्चों, पहला मैंने आपको लिख करके दिया है यहाँ पर सिक्स ए, थ्री बी और थ्री सी। आप इसे बहुत ध्यान से देखते जाइए। सबसे पहले तो हम ये जो ए बी और सी आ, मैंने आपको बताया था, किसी भी क्यूब के जो तीन फलक होते हैं यानी तीनों अक्षों के जो फेसेस होते हैं ना, एक्स एक्सिस का ए, वाई का बी और जेड का सी, ये ए है, ये बी है और ये सी है। तो यहाँ पे कहाँ कहाँ पे अंतःखंड कट रहे हैं, इंटरसेप्ट कहाँ कट रहे हैं, ये उनका नंबर है। फलक ए पर, ए पर सिक्स पे कट रहा है, बी वाई एक्सिस पर ये बी पे कट रहा है थर्ड नंबर पे, जेड एक्सिस में थर्ड नंबर पे सी जो नॉमेनक्लेचर है, इस तरह से ये कटे हुए हैं। तो अगर हमें इनका मिलर सूचकांक निकालना है तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम इन नामकरण को हटा देंगे, ये नॉमेनक्लेचर हट जाएगा ए बी सी, और ए बी सी को हटाने के बाद जो संख्या बचेगी ना उसको साइंटिस्ट वाइस ने दिया था, इसलिए हम उसको बोलते हैं वाइस सूचकांक। तो हमारे पास क्या रह जाएगा, देखो six three three A B C हमने हटा दिया। तो पहली स्टेप हमेशा ये होगी कि जिसमें हम फलकों के नाम हटा दें और अंतःखंड जो हमको सीधे सीधे दे, दिए गए हैं वो हम लिख दें। फिर जो ये सूचकांक दिए गए हैं ये प्लस एक्स के साथ माइनस एक्स भी हो सकता है, प्लस वाई के साथ माइनस वाई भी हो सकता है और प्लस जेड के साथ माइनस जेड भी, यानी कि ये किसी भी तरफ हमको सूचकांक मिल सकते हैं, क्योंकि हमको पता है क्रिस्टल का अक्ष हमको कैसे देखने को मिलता है कि हम किसी भी तरीके से किसी क्रिस्टल को पकड़ सकते हैं, है ना। और वहीं पर एक काल्पनिक एक्स अक्ष माना जाता है कि इमेजिनरी एक्स एक्सिस हम मानते हैं, उससे 90 डिग्री पर वाई और उससे 90 डिग्री पर जेड बताया जाता है। तो हमको इस वाई सूचकांक का सबसे पहले क्या करना पड़ता है, व्युत्क्रम, रिवर्सल ऑफ वाइस इंडिसेस। तो देखिए क्या हो जाएगा, सिक्स का हो जाएगा वन अपॉन सिक्स, थ्री का हो जाएगा वन बाई थ्री और दूसरे वाला थ्री का हो जाएगा ये भी वन बाई थ्री। अब ये जो वाई सूचकांक है ये क्या हो गया हमारे पास, रिवर्स करते ही, व्युत्क्रम करते ही क्या हो गया, अंशात्मक संख्याएं हो गई, ये पूर्णात्मक संख्याएं नहीं है। तो हमें इसको किसी एक ऐसी संख्या से मल्टीप्लाई करना पड़ता है कि ये पूरा पूर्णांक में कन्वर्ट हो जाए, ये पूरा इंटीग्रल नंबर में कन्वर्ट हो जाए। तो हम जिस तरह से वो लेते हैं ना, लघुत्तम समापवर्त लेते हैं, एलसीएम जो हम लेते हैं, बिल्कुल उस तरीके से हमें इसको मल्टीप्लाई करना है। तो आप अगर इसको देखें one by six, one by three, one by three का एलसीएम आएगा सिक्स। तो हम क्या करेंगे, देखो इस वाली स्टेप में वन बाई सिक्स को भी सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे, वन बाई थ्री को भी सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे और इस तीसरे वाले वन बाई थ्री को भी सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। कैंसिल आउट होने के बाद हमको जो पूर्णांक संख्या मिलेगी वो क्या होगी, देखो पहले वाले में वन, दूसरे वाले में टू, तीसरे वाले में टू, तो ये हो गई पूर्णांक संख्या। अब जब मिलर सूचकांक दिए गए, मिलर ने ये पूरा मेथड दिया है थर्ड वाले नंबर से कि हम इसको सेकंड वाले से कि हम वाई सूचकांक का रिवर्स करेंगे, फिर एक ऐसी संख्या से मल्टीप्लाई करेंगे कि ये पूर्णांक संख्या में कन्वर्ट हो जाए, इंटीग्रल नंबर में कन्वर्ट हो जाए, और फिर बिना किसी कॉमा, बिना किसी रेशो को लगाए सीधा सीधा जो नंबर दिया गया है, देखिए वन टू टू, इसको हम ब्रैकेट में लिख देंगे। तो ये जो सूचकांक होगा ये मिलर सूचकांक इसका आंसर होगा। देखिए बच्चों, अब सेकंड वाला जो आपको पूछा गया है वो है two A minus three B और माइनस थ्री सी। तो इसमें आप माइनस देखने का, मैं आपको लिखने का तरीका बताऊंगी अभी। इसका अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप में नॉमेनक्लेचर हटा के two minus three minus three लिखते हैं, वो है वाई सूचकांक।
फिर हम इसका व्युत्क्रम कर देंगे रिवर्स, तो one upon two minus one upon three minus one upon three. इसका एलसीएम लेंगे तो सिक्स आएगा, है ना, तो हम इसको सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, ये देखिए, और फिर जो कैंसिल आउट हो रहा है हमको वो कैंसिल आउट करना है। तो इसकी पूर्णांक संख्या आपको दिखाई दे रही है three minus two minus two. तो मिलर सूचकांक क्या हो जाएगा इसका हमारे पास, बिना कॉमा बिना रेशो के थ्री, और जो माइनस में संख्या होती है वो संख्या के ऊपर बार में हम लिख देते हैं, तो थ्री टू बार टू बार, ये होगा इसका मिलर सूचकांक। इसी तरह से थर्ड देखिए आपका, ये भी थोड़ा सा डिफरेंट है ए की जगह पर। देखिए तीसरा क्या पूछा है, A by two, two by three B और इनफाइनाइट सी। तो बाकी चीज़ों में कोई दिक्कत नहीं है बच्चों, इनफाइनाइट जो होगा ना, आप जब इसका व्युत्क्रम करोगे तो वन अपॉन इनफाइनाइट वैल्यू होती है ज़ीरो। तो आपको ये ध्यान रखना है कि तीसरे अक्ष पे मतलब कि कहीं पे कोई अंतःखंड नहीं दिखाया जा रहा है। तो इसका हम वाई सूचकांक जब लिखेंगे तो बिना नॉमेनक्लेचर के ए बी सी हट गया तो बचा one upon two, two by three और इनफाइनाइट। रिवर्स करने पर आ जाएगा टू बाई वन मतलब टू, थ्री बाई टू और वन अपॉन इनफाइनाइट हो जाएगा ज़ीरो। इसके और हम एलसीएम लेंगे तो टू आ जाएगा, दो संख्या से मल्टीप्लाई करेंगे, कैंसिल आउट करेंगे अपन इसको पूरे को। देखो इसको ध्यान से देखते जाओ आप, सॉल्व करते जाओ साथ में कॉपी के अंदर। तो इंटीग्रल नंबर हमारे पास आ गया, पहले का फोर, दूसरे का थ्री, तीसरे का ज़ीरो। तो मिलर सूचकांक क्या हो गया, बिना कॉमा बिना रेशो के ब्रैकेट में four three zero. This is answer. ये देखिए अब फोर्थ है लास्ट आपका, ये तो बिल्कुल सिंपल है। अब आपके पास आपको आ गया होगा अच्छी तरह समझ में। A one by two B और थ्री बाई टू सी पूछा गया है, तो ए बी सी हटा के नामकरण के बिना हम जब सीधा लिखेंगे तो वो होगा वाई सूचकांक वन, वन अपॉन टू और थ्री बाई टू। इसका व्युत्क्रम कर देंगे तो one, two and two by three. इसको हम एलसीएम लेंगे तो थ्री आ जाएगा इसके थ्रू, तो इसको हमने तीन से पूर्ण सबको तीनों को मल्टीप्लाई कर दिया, तो इसके पूर्णांक संख्या क्या हो गई, तीन, छः और दो। तो मिलर सूचकांक में क्या हो जाएगा ये, बिना कोमा बिना रेशो के ब्रैकेट में थ्री सिक्स टू। तो ये हो गया इसका मिलर सूचकांक। और अगर आप बेटा इसमें बच्चों नहीं लिखते हो ब्रैकेट में तो गलत होगा, अगर कॉमा लगा दिया तो भी पूरे नंबर नहीं मिलेंगे, प्रोसीजर के नंबर मिलेंगे। तो बच्चों आप मैक्सिमम इसको शेयर करिए, अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। Thank you so much.